नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Notesbook पर। तो दोस्तों आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज मैं हाजिर हूँ फिर से आप सभी के सामने भूगोल का एक नया टॉपिक लेके। तो दोस्तों आज का टॉपिक है वायुमंडल। तो दोस्तों आज हम आज के वीडियो में हम Vayumandal ke bare me जानकारी प्राप्त करेंगे। तो जल्दी से शुरू करते हैं यार ये वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले आती है वायुमंडल की परिभाषा। तो दोस्तों वायुमंडल की परिभाषा कुछ इस प्रकार है। पृथ्वी के चारों तरफ के गैसों के आवरण को ही वायुमंडल कहते हैं। तो दोस्तों इसका आशय इस प्रकार है कि पृथ्वी के चारों तरफ उपस्थित गैसों के आवरण को ही वायुमंडल कहते हैं। तो दोस्तों इन गैसों में बहुत सारी गैस आती है, जैसे ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और ऑर्गन, सी ओ टू आदि बहुत सारी गैस आती है। तो दोस्तों इनसे ही मिलकर हमारा वायुमंडल बना होता है। इसके अलावा इसमें जलवाष्प, ओजोन और इसकी बहुत सारी परतें होती है, जिसके बारे में हम आगे अभी चर्चा करेंगे। तो दोस्तों चलते हैं आगे। तो दोस्तों इसके बाद आता है वायुमंडल का संगठन, मतलब वायुमंडल किससे बना है। तो दोस्तों इसके बारे में हम थोड़ी बहुत जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो दोस्तों वायुमंडल में अनेक गैसें होती है और इन गैसों से ही वायुमंडल बना है। और इन गैसों के अलावा वायुमंडल में जल वाष्प यानी नमी व धूल के कण भी होते हैं। तो दोस्तों मैं पहले बता रहा था कि इस गैसों के अलावा वायुमंडल में जलवाष्प और नमी व धूल के कण भी होते हैं। तो दोस्तों इन्हीं से हमारा वायुमंडल मिलके बना होता है। तो दोस्तों हम चलते हैं अब आगे। और दोस्तों इसके अलावा वायुमंडल में निम्न गैसें होती है, जिसमें नाइट्रोजन अठहत्तर पॉइंट जीरो जीरो परसेंट होती है। इसके कारण ही वायु दाब, पवनों की शक्ति तथा प्रकाश के परावर्तन का आभास होता है। तो दोस्तों वायुमंडल में उपस्थित नाइट्रोजन गैस के कारण ही वायु दाब, पवनों की शक्ति तथा प्रकाश के परावर्तन का हमें आभास होता है। तो दोस्तों अब हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों इसके बाद बारी आती है ऑक्सीजन की। तो दोस्तों ऑक्सीजन वायुमंडल में चौंसठ किमी तक फैली होती है। ऑक्सीजन के बिना हम आग नहीं जला सकते। दोस्तों ऑक्सीजन आग जलाने के लिए सहायक है। अगर ऑक्सीजन नहीं होगी तो हमें हम सांस भी नहीं ले सकते। मतलब ऑक्सीजन को प्राणदायी वायु भी कहते हैं और इसके इसके बिना हम आग भी नहीं जला सकते हैं। तो दोस्तों हम चलते हैं जल्दी से आगे। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अभी तक पसंद आया हो तो यार आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और और वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हम हमारा कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे।
तो दोस्तों अब बारी आती है ऑर्गन क्या है। तो दोस्तों इसका उत्तर होगा, तो दोस्तों ऑर्गन एक गैस है और ये एक अक्रिय गैस है। तो दोस्तों अक्रिय गैस का मतलब होता है ऐसी गैस जो बाकी किसी पदार्थ या फिर गैस से क्रिया नहीं करती है, उसे ही हम अक्रिय गैस कहते हैं। तो दोस्तों ऑर्गन अक्रिय गैस की श्रेणी में आती है। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों ऑर्गन वायुमंडल का केवल जीरो दशमलव तिरानवे परसेंट भाग है। तो दोस्तों इसके बाद बारी आती है कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू की। तो दोस्तों सी ओ टू वायुमंडल का केवल जीरो दशमलव जीरो पॉइंट तीन परसेंट भाग होते हुए भी ये एक महत्वपूर्ण गैस है, क्योंकि दोस्तों सी ओ टू के कारण ही पौधे अपना खाना बना पाते हैं और हमें ऑक्सीजन प्रदान करते हैं। तो दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड भी एक महत्वपूर्ण गैस है वायुमंडल की। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों इसके बाद क्वेश्चन आता है ओजोन क्या है। तो दोस्तों इसका उत्तर होगा, तो दोस्तों ओजोन एक गैस है जिसे हम ओ थ्री भी कहते हैं। तो दोस्तों ओजोन एक गैस और ये ऑक्सीजन की ही साथी होती है और ये सूर्य की हानिकारक पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करती है, इसलिए ये एक महत्वपूर्ण गैस है। लेकिन ये वायुमंडल में बहुत कम मात्रा में पाई जाती है। ओजोन पृथ्वी की सतह से 20 से 50 किलोमीटर की ऊंचाई के ऊंचाई के बीच पाई जाती है। तो दोस्तों आप ध्यान रखना, ओजोन एक महत्वपूर्ण गैस है और ये सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी यूवी किरणों से हमारी रक्षा करती है, इसलिए एक महत्वपूर्ण गैस हो जाती है। तो दोस्तों हम जानते हैं सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से हमारी त्वचा के लिए बहुत ही नुकसानदायक होती है और इससे त्वचा संबंधित बहुत सारे रोग हो जाते हैं। तो दोस्तों इसलिए ओजोन उस सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को हमारे वायुमंडल से ही बाहर फेंक देती है और, और स्वच्छ मतलब अच्छा प्रकाश ही हमारे तक पहुंचता है। इसलिए ओजोन एक महत्वपूर्ण गैस है और ओजोन पृथ्वी की सतह से 20 से 50 किलोमीटर की ऊंचाई के बीच ही पाई जाती है। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों इसके बाद सुपरसोनिक जेट विमानों से निकली हुई नाइट्रोजन ऑक्साइड और एयर कंडीशनर, रेफ्रिजरेटर आदि से निकली हुई क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी सी एफ सी ओजोन की परत को काफ़ी क्षति पहुंचा रही है। तो दोस्तों ये सुपरसोनिक जेट विमानों से निकली हुई nitrogen oxide, air condition, refrigerator आदि से निकली हुई क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी सी एफ सी आदि से ओजोन को, ओजोन गैस को यानी ओ थ्री को बहुत नुकसान पहुंचा है और ये इसी इन गैसों के कारण ही वायुमंडल में ओजोन का बहुत बड़ा छेद हो गया है। उससे पृथ्वी पर सूर्य की हानिकारक पराबैंगनी किरणें आने लगी है। तो दोस्तों हमें इन गैसों का उपयोग या फिर प्रयोग बहुत ही कम करना चाहिए, क्योंकि ये ओजोन की परत के लिए बहुत ही हानिकारक होती है। तो दोस्तों अब हम चलते हैं आगे।
तो दोस्तों इसके बाद बात करते हैं वायुमंडल की संरचना के बारे में। तो दोस्तों वायुमंडल की संरचना कुछ इस प्रकार है। तो दोस्तों वायुमंडलीय संरचना को कई ऊर्ध्वाधर परतों में बांटा गया है जो निम्नलिखित है। दोस्तों वायुमंडल की संरचना की परतों के नाम निम्नलिखित है। तो दोस्तों सबसे पहले आता है क्षोभ मंडल, उसके बाद आता है समताप मंडल, उसके बाद आता है मध्य मध्य मंडल, उसके बाद आता है आयन मंडल और आखिरी में आता है बाह्य मंडल। तो दोस्तों ये वायुमंडल की संरचना की कुछ परतें हैं, इन्हीं से हमारा वायुमंडल बना है। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं हम क्षोभ मंडल के बारे में। तो दोस्तों तो दोस्तों इसकी मोटाई एक दशमलव पाँच किलोमीटर तक होती है और यहाँ पर तापमान स्थिर होने के कारण इस परत को हम क्षोभ मंडल कहते हैं। तो दोस्तों क्षोभ मंडल में तापमान स्थिर रहता है। इस सीमा पर वायु का तापमान मध्य रेखा पर माइनस अस्सी डिग्री सेल्सियस तथा ध्रुवों पर माइनस पैंतालीस डिग्री सेल्सियस होता है। दोस्तों मौसम संबंधित सभी घटनाएं जैसे बादल, आंधी, वर्षा क्षोभ मंडल में ही होती है। तो दोस्तों पृथ्वी की धरातल से सबसे पहले ही क्षोभ मंडल आता है और बादल, आंधी, वर्षा आदि क्षोभ मंडल में ही होते हैं। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों हम बात करते हैं कि इस परत को और किस नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले तो ये इसको क्षोभ मंडल कहते हैं। इसके अलावा इस परत को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसका उत्तर होगा, तो दोस्तों क्षोभ मंडल को हम संवहन मंडल भी कहते हैं क्योंकि संवहन धाराएं इसी मंडल में बहती है। तो दोस्तों आप ध्यान रखना। तो दोस्तों वायुमंडल में क्षोभ मंडल सत्तानवे यानी सत्तानवे परसेंट यानी उनतीस किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है। तो दोस्तों ये धरातल से उनतीस किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों इसके बाद आता है समताप मंडल। पहले पहले क्षोभ मंडल फिर समताप मंडल। तो दोस्तों समताप मंडल के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो वायुमंडल की दूसरी परत समताप मंडल कहलाती है। इसकी ऊंचाई लगभग 50 किलोमीटर मानी जाती है। इस मंडल के निचले भाग में यानी 20 किमी की ऊंचाई तक तापमान स्थिर रहता है। इसके बाद तापमान ऊंचाई के साथ तेजी से बढ़ता है। तापमान में वृद्धि के कारण इस मंडल में ओजोन गैस पाई जाती है। तो दोस्तों समताप मंडल इस कारण महत्वपूर्ण मंडल बन जाता है क्योंकि इसमें ही हमारी ओजोन गैस पाई जाती है और ये हमारे और ये ऊंचाई, इसकी ऊंचाई लगभग 50 किलोमीटर होती है और इसकी 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक तापमान स्थिर रहता है। इसके बाद ऊंचाई के साथ साथ तापमान तेज़ी से बढ़ता है। तो दोस्तों आप ध्यान रखना कि ओजोन गैस समताप मंडल में ही पाई जाती है। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों इस मंडल में ऋतु संबंधित परिवर्तन ना होने के कारण यह मंडल हवाई उड़ानों के लिए उत्तम है। तो दोस्तों इस मंडल में ऋतु संबंधित परिवर्तन मतलब आंधी, तूफान, बारिश आदि इसमें कुछ नहीं होता है क्योंकि ये सब तो क्षोभ मंडल में होता है। इस कारण ये वायु उड़ा, उड़ानों के लिए एकदम उत्तम है। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे।
तो दोस्तों समताप मंडल की ऊपरी सीमा को समताप सीमा कहते हैं। तो दोस्तों समताप मंडल की ऊपरी सीमा को हम समताप सीमा कहते हैं। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों इसके बाद आता है मध्य मंडल। तो दोस्तों समताप मंडल के ऊपरी मध्य मंडल पाया जाता है। इसका विस्तार 50 किमी से 90 किलोमीटर तक है। इस परत में ऊंचाई के साथ साथ तापमान घटता है। इसकी ऊपरी सीमा को मध्य मंडल सीमा कहते हैं। तो दोस्तों इसकी ऊंचाई मतलब इसका विस्तार 50 किलोमीटर से 90 किलोमीटर होता है और इसमें ऊंचाई के साथ साथ तापमान घटता है। तो दोस्तों क्वेश्चन आ जाए कि कौन से मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान घटता है, तो, तो आप याद रखना कि मध्य मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान घटता है। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों इसके बाद एक महत्वपूर्ण मंडल के बाद हम बात करेंगे जिसका नाम है आयन मंडल। तो इसके बारे में हम थोड़ी बहुत जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो दोस्तों आयन मंडल में उपस्थित कण विद्युत आवेशित होते हैं और इन्हें आयन कहते हैं। अतः इसी कारण इस परत का नाम आयन मंडल रखा गया है। इसी परत से रेडियो तरंगें परावर्तित होती हैं। ध्रुव पर लाल ध्रुव पर लाल रंग की ऑरोरा दिव्य ज्योति चमक इसी मंडल के कारण होती है। तो दोस्तों आयन मंडल में उपस्थित कण विद्युत आवेशित होते हैं और इन्हें आयन कहते हैं। तो दोस्तों हमें पता है कि विद्युत आवेशित कण को ही आयन कहते हैं। तो इस कारण दोस्तों आयन मंडल का अपना एक महत्व है, क्योंकि रेडियो तरंगे इसी से परावर्तित होती है। दोस्तों रेडियो तरंगे की आवेशित होती है और आयन मंडल में आयन होते हैं, इसलिए ये आवेशित मतलब परावर्तित हो जाती है। तो दोस्तों ध्रुव पर ध्रुव पर लाल रंग की ऑरोरा दिव्य ज्योति, तो दोस्तों कभी कभी ध्रुव पर लाल, गुलाबी और पीले रंग की ऑरोरा दिव्य ज्योति मतलब चमकती हुई ज्योति हमें दिखाई देती है, वो इसी मंडल में दिखाई देती है और ये आयनों के कारण होता है। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों इसके बाद आता है बाह्य मंडल। तो दोस्तों बाह्य मंडल के बारे में हम थोड़ी बहुत जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो दोस्तों आयन मंडल के सबसे ऊपरी वायुमंडल की परत को हम बाह्य मंडल कहते हैं। यहाँ वायु का यहाँ वायु विरल होती है और ये पृथ्वी की सतह से सबसे दूर है। ये यहाँ तापमान पचास हज़ार मतलब सॉरी दोस्तों पाँच हज़ार डिग्री सेल्सियस से भी अधिक होता है। यहाँ हाइड्रोजन एवं हीलियम गैसे गैसों की प्रधानता है। तो दोस्तों आयन मंडल के सबसे ऊपरी वायुमंडल की परत को हम वायुमंडल कहते हैं और ये यहाँ पर वायु विरल होती है। मतलब दोस्तों यहाँ पर वायु घनी नहीं होती है, विरल होती है और ये पृथ्वी की सबसे दूर की परत है और यहाँ तापमान पाँच हज़ार डिग्री सेल्सियस होता है। लेकिन दोस्तों फिर भी इस तापमान का हमें अनुभव नहीं होता है और यह हाइड्रोजन एवं हीलियम गैसों की प्रधानता है। तो दोस्तों आप याद रखना कि हाइड्रोजन एवं हीलियम गैसें बाह्यमंडल में पाई जाती है। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे।
तो दोस्तों हम इस चित्र की सहायता से भी ही हम वायुमंडल की संरचना को समझ सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं सबसे नीचे आठ किलोमीटर माइनस पैंतालीस डिग्री से क्षोभमंडल है, जहाँ पर हमें दिखा रखा है कि एवरेस्ट शिखर क्षोभमंडल से कितना दूर है और क्षोभमंडल पंद्रह किलोमीटर अस्सी डिग्री की ऊंचाई के साथ तापमान घटता है। तो दोस्तों इसे हम सामान्य मंडल और उल्काएँ और ओजोन परत की मोटाई इसी में है। तो दोस्तों पचास किलोमीटर के बाद हम बात करेंगे समताप मंडल के बारे में। तो दोस्तों मध्य मंडल और उल्काएँ इसी में होती है। और दोस्तों उसके बाद आता है रेडियो तरंगों की परावर्तित करती है। दोस्तों आयन मंडल रेडियो तरंगों को परावर्तित करती है। तो दोस्तों उसके सबसे बाद आता है बाह्य मंडल। तो दोस्तों आप ऊपर देख सकते हो तापमान हज़ार डिग्री से अधिक और चार सौ किमी तक ये होती है। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों आप इस पिक्चर का एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं बाद में समझने के लिए। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही और वीडियोज़ के लिए। तो दोस्तों ये थे भूगोल का वायुमंडल टॉपिक। तो दोस्तों ऐसे ही भूगोल के और टॉपिक में लेके आता रहता हूँ आपके लिए और बहुत ही आसान भाषा में समझाने की कोशिश करता हूँ। तो इसलिए यार वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही और वीडियोज़ के लिए। तो दोस्तों मैं मिलूँगा ऐसे ही दूसरे वीडियो में आपसे, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।